अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज मैं आपको silai machine के foot के बारे में बताऊंगी कि कौन सा foot किस काम के लिए इस्तेमाल होता है। तो ये मेरे पास कुछ foot है, तो एक एक करके मैं आपको बताऊंगी सारे foot के बारे में। अब यहाँ पर आ, मशीन में नॉर्मल foot लगा हुआ है और ये देखिए foot चेंज करने के लिए यहाँ पर ये जो मैंने अलग से पेच लगाया है, मुझे इसका नाम नहीं पता कि इसको क्या बोलते हैं, लेकिन ये लगाने से हमें foot चेंज करने में बहुत आसानी होती है। तो देखिए इसको यहाँ से हमें पुश करना होता है और आसानी से हमारा foot अलग हो जाता है। तो ये देखिए इसको मैं आपको करीब से दिखा देती हूँ। ये मैंने पचास रुपये में परचेज़ किया था, तो आप भी ये ले सकते हैं। इसको लगाने से आपका काम बहुत आसान हो जाएगा। इसको सिर्फ यहाँ से पुश करना है और फिर दूसरे foot को हमें लगा लेना है। इसको लगाना भी बहुत आसान है। आगे से जो इसका स्क्रू है उसको खोलकर इसको इस तरफ से घुमाकर टाइट कर देना होता है। ये हम नॉर्मल अम्ब्रेला मशीन है उसमें भी लगा सकते हैं और इस वाले मशीन में भी लगा सकते हैं। अब ये इनविजिबल ज़िप लगाने वाला foot है। ये नीचे से कुछ इस तरीके से होता है और यहाँ ऊपर से इसमें सुई के लिए एक हॉल होता है। तो ये देखिए इसको मैंने लगा लिया है और ये मेरे पास इनविजिबल ज़िप है। अब इसको मैं एक कपड़े पर आपको लगा कर दिखाऊंगी। ये देखिए ज़िप को मैंने यहाँ पर खोल लिया है और ये मैंने एक कपड़ा ले लिया है, इसको मैंने बीच से कट कर लिया है। अब ज़िप लगाने के लिए हमें इस तरह से सीधी ज़िप लगाना हो तो इसको यहाँ से हमें पलटा कर रखना है। ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ। ये ज़िप हमें अगर सीधी लगानी है तो इसको यहाँ से हमें पलटा कर इस तरह से रखना है। एक और बार देख ले, इस तरह से पलटा लेना है और फिर यहाँ से इसको खोलकर ये पहले वाला जो हॉल है उसमें हमें ज़िप को रखना है। ये इस तरह से रखकर सिलाई लगा लेनी है। ये अपने आप अटैच होता जाएगा, हमें सिर्फ सिलाई लगाते जाना है। ये देखिए एक साइड ज़िप अटैच हो चुकी है। अब मैं इसको घुमाकर ज़िप को बंद करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए एक साइड से ये बिल्कुल किनारी पर अटैच हुई है। अब दूसरा कपड़ा जो हमने अलग किया था उसको भी हम इसी तरीके से ये देखिए इसको यहाँ से पलटा कर हमें रखना है।
ये देखिए, इस तरह से इसको पलटा लेना है और यहाँ से इसको खोल लेना है। ये आगे से चिपकी हुई होती है तो इसको खोलकर अब हमें राइट साइड वाले हॉल में इसको रखना है। पहले हमने लेफ़्ट साइड वाले में रखा था, तो अब हमें राइट साइड वाले इस वाले हॉल में इसको रखकर सिलाई लगानी है। ये दूसरी साइड भी ज़िप अटैच हो चुकी है। अब मैं इसको बंद करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, ये हमारी ज़िप लग के रेडी हो गई है और ये आप देख सकते हैं बहुत ही फिनिशिंग के साथ ज़िप अटैच हुई है। ज़िप लगाने के बाद आपको कपड़े पर अच्छे से प्रेस लगा लेनी है। ये देखिए, मैंने आपको करीब से दिखाया है। यहाँ पर ये मैंने रफ़ कपड़े पर सिर्फ आपको बताने के लिए ज़िप लगाई है, तो इसीलिए मैं यहाँ पर प्रेस नहीं लगा रही हूँ। अगर ड्रेस में ज़िप अटैच करनी हो तो ज़िप लगाने के बाद हमें इस पर प्रेस लगा लेनी चाहिए। अब यहाँ पर ये वाले foot को निकाल कर मैं सिंगल foot लगाऊंगी जिसमें मैं पाइपिंग बनाती हूँ। तो ये देखिए, ये राइट साइड वाला foot है जिसमें मैं हमेशा पाइपिंग बनाती हूँ। इसको मैंने पाइपिंग बनाने के लिए ही रखा हुआ है। तो यहाँ पर मैंने ये एक सीधी पट्टी ली है और इसमें ये डोरी पाइपिंग रखी है और इसको रखकर यहाँ पर सिलाई लगा ली है। अब यहाँ पर अगर आप स्लीव्स और चौक में पाइपिंग लगा रहे हैं तो आपको सीधी पट्टी पर पाइपिंग बनानी है और आप गोलाई वाले हिस्से पर पाइपिंग बना रहे हैं तो उसके लिए आपको उरे पट्टी लेनी है। यहाँ पर ये मैंने सीधी पट्टी ही ली है और इसको देखें, स्लीव्स या चौक पर लगाने के लिए इस तरह से रखना है और फिर एक और सिलाई लगानी है और फिर इसको इस तरह से पलटा लेना है। तो ये हमारी पाइपिंग निकल के आ जाएगी। और फिर इस वाले हिस्से पर इस तरह से फोल्ड करके अगर आपको इसमें सिलाई लगानी है तो यहाँ पर सिलाई लगा सकते हैं या फिर यहाँ पर आप तुरपाई भी कर सकते हैं। तो ये देखिए, इस तरह से पाइपिंग निकल के आ जाएगी। अब यहाँ पर ये वाले foot को चेंज करके मैं लेफ़्ट साइड वाले foot को लगाऊंगी। अब ये वाला जो foot है इसमें जब मैं पाइपिंग लगाती हूँ तो मुझे एक दिक्कत आती है कि यहाँ पर हमेशा पाइपिंग लूज़ रहती है, उसकी किनारी पर सिलाई नहीं आती। तो राइट साइड वाले foot को मैं पाइपिंग के लिए यूज़ करती हूँ और जो ये लेफ़्ट साइड वाला foot है इससे मैं डोरी लूप के लिए डोरी पलटा लेती हूँ। तो यहाँ पर ये देखें, ये मैंने कपड़ा ले लिया है और इसको इस तरह से उरेप में कट कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने इससे एक उरेप में पट्टी कट कर ली है, लगभग डेढ़ इंच चौड़ी। अब यहाँ पर इसको इस तरह से डोरी को रखना है और फिर इसकी किनारी पर इस तरह से सिलाई लगा लेनी है। अब ऊपर से थोड़ी दूरी से सिलाई लेनी है और फिर बाद में किनारी की तरफ इस तरह आ जाना है और यहाँ पर सीधी सिलाई लगा लेनी है। अब ये देखिए, जब इसकी किनारी पर मैं सिलाई लगाती हूँ तो किनारी से थोड़ी दूर ही सिलाई आती है, तो पाइपिंग यहाँ पर लूज़ रह जाती है। तो ये मुझे डोरी बनाने के लिए बहुत ही आसान होता है क्योंकि यहाँ पर इससे आसानी से डोरी पलट जाती है। अब यहाँ पर एक्स्ट्रा कपड़े को मैंने कट कर लिया है और ये देखें, इसको यहाँ से इस तरह से खींचना है और फिर आगे का कपड़ा है उसको यहाँ पर बाहर की तरफ हमें निकाल लेना है। ये कपड़ा एक बार बाहर की तरफ आ जाएगा तो डोरी आसानी से पलट जाएगी। ये देखिए, अब इसको बाहर की तरफ करके इसको खींच लेना है। ये देखिए, डोरी पलट के बाहर की तरफ आ गई है। अब यहाँ से डोरी को कट कर लेना है। इस तरह से आप कितनी भी लंबी डोरी को पलटा सकते हैं। और ये देखिए, ये एक बराबर हमारी डोरी बनी है। अब इसके अगर आपको लूप भी बनानी हो तो इस तरह से आप लूप भी बना सकते हैं और किसी और डिज़ाइन में यूज़ करना हो तो वो भी आप कर सकते हैं। अब यहाँ पर ये वाले foot को हमें चेंज कर लेना है और फिर ये पीको foot मैं लगाऊंगी। ये पीको मशीन के लिए नहीं होता है, ये ये ही मशीन के लिए होता है। पीको foot में अगर आप ये लगाओगे तो ये एडजस्ट नहीं होगा। इससे इसमें पीको तो नहीं होगा, लेकिन ये हमारे कपड़े की किनारी को बहुत ही बारीक फोल्ड करेगा। जो आपके पास अगर पीको मशीन नहीं हो तो आप इससे बारीक फोल्ड करके भी अपना काम चला सकते हैं। तो ये देखिए, यहाँ से इसको मैंने कपड़े को इस तरह से फोल्ड किया है और यहाँ पर इस तरह से रखना है और फिर देखिए कपड़े की किनारी को हमें सिर्फ इस तरह से पकड़ना है और फिर ये कपड़े को अपने आप ही फोल्ड कर लेगा। और ये देखिए, मैं आपको करीब से दिखा रही हूँ कितना बारीक फोल्ड हुआ है। ये आप दोनों तरफ से इसको देख सकते हैं। ये देखिए, बहुत ही बारीक इसकी किनारी फोल्ड हुई है।
अब जो है ये वाले foot को चेंज करके मैं आपको आखिरी foot दिखा रही हूँ, जो कि मैंने कभी भी यूज़ नहीं किया है, सिर्फ एक ही बार यूज़ करके इसको मैंने रख दिया है। यहाँ पर एक स्प्रिंग थी, आ, ये गैदरिंग लेने के लिए foot है, लेकिन ये कभी मेरे काम नहीं आया। मैं आपको इसको लगा कर दिखाती हूँ। देखिए इसको इस तरह से यहाँ पर टाइट करना होता है। यहाँ पर पीछे एक स्प्रिंग होती है जो कि मुझसे गुम हो गई है, लेकिन आपको मैं ऐसे ही दिखा देती हूँ। यहाँ पर इसको इस तरह से मैंने देखिए फुल टाइट कर लिया है। अब कपड़े को यहाँ पर इस तरह से रखना है और सिलाई लगानी है। तो ये देखिए बहुत ही कम गैदर यहाँ पर आ रहे हैं, इसीलिए इसको मैंने कभी यूज़ नहीं किया। गैदरिंग के लिए मैं नॉर्मल foot ही यूज़ करती हूँ और हाथ से ही गैदरिंग लेती हूँ। ये देखिए बहुत ही कम गैदर आए हैं इसमें। और मैं आपको दिखाती हूँ कि हाथ से अभी नॉर्मल foot से हम किस तरह से गैदर्स लेते हैं। इसके लिए मैंने एक अलग से video भी बनाई है, आप चाहे तो आ, मेरे चैनल पे अवेलेबल है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। ये देखिए foot को, नॉर्मल foot को इस तरह से रखना है और कपड़े को इस तरह से खिसकाते जाना है। अगर आपको कम गैदर लेनी है तो थोड़ा हल्का हल्का दबाव देना है और अगर आपको ज़्यादा गैदर लेनी है तो आपको कपड़े को ज़्यादा दबाव से अंदर की तरफ रखना है। तो ये थी हमारी आज की video. Video पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे क्लिक करें ताकि मेरे आने वाले video का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और ये देखें दोनों में फ़र्क आप देख सकते हैं। तो गैदरिंग के लिए आप इसे ना ख़रीदें और नॉर्मल foot से ही आप गैदर लें। तो बस यही थी मेरी आज की video. मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।